धन्यवाद सभापती महोदे, आपने मुझे इस एंटी डोपिंग विल पे बूलने का मौका दिया है मैं तिल्गुदेशम पार्टी से एंटी डोपिंग विल के समर्थन में में खड़ाऊं और मैं धन्यवाद भी देना चाहूँगा मंत्री जी को जो खेल की व्यवस्ता को एक सई दिशा में आगे लेके जाने के लिए प्रयास कर रहे हैं उसके लिए हम सब साथ में रहेंगे और सब समर्थन भी करेंगे सर ये बहुत ही महत्वपूर्ण बिल है और बहुत ही आवश्यक है आज लेके आने के लिए जो स्टाटिस्टिक्स जो आखडे हैं अभी हमारे 2015 से लेके 2017 तक विश्व में तीसरे पोजिशन पे था भारत उस टाइम पे लगबग 57 पॉजिटिव केसिस थे उसके बाद अगर देखा जाए तो 2018 में 117 पॉजिटिव केसिस हुए दो हजार उननिस में 255 केसिस हुए तो इस तरह से अगर देखा जाए तो ये केसिस बढ़ते जा रहे और आज भी थोड़ा दुक्की बात है जो कॉमन गेम्स होने वाले उसमें भी लगबग 10 खिलाडी फेल हो गए जो डोप टेस्ट है तो बहुत ही आवश्या के इसको लेके आने की जरूरत तो बहुत ही है और बहुत डेलिबरेशन के साथ भी सेलेक्ट कमिटी के बाद बहुत ही लीगल एक्सपर्ट मेडिकल एक्सपर्ट स सबके साथ डिसकस करने के बाद यह बिल लेके आए पर उसके बावजूद भी दो तीन ऐसे सुझाव हैं जो मैं आपके जरिये मंतरी जी को मैं यहां पर रखना चाहता हूं सबसे पहले जो बहुत ही लोगों ने सदसियों ने भी मेरे से पहले जो बोल रखे हैं उन सबने यह बात उठाई है जो डिरेक्टर जेनरल का अपॉइंटमेंट या उसको जो निकालनी के तरीका जो है इसमें जो इन्वाल्मेंट है केंद्रे सरकार की वो डेफिनेटली वो कम होने चाहिए या बिल्कुल होनी ही नी चाहिए इस इस वाट दे वाडा ऑलसो सजेस्ट जो एंटी डोपिंग एजनसी भी है वो भी यही सजेस्ट करता है कि एक इंडिपेंडेंट ओर्गनाइजेशन की तरह इसको चलना चाहिए उसमें मिनमम गवर्नेंस इंटरफेरेंस होना चाहिए ताकि वो अपने काम सही तरीके से बिना कोई इंफ्लेंस के साथ वो करे और वा को बिलकुल ध्यान में रखी कोई भी अगर निरने हम लेंगे तो जरूर उनके जो सजेशन से उनके जो राय है हमें जरूर पॉजिटिवली लेना चाहिए सर इसके बाद दूसरी जो बात है अभी क्रिमिनल PC CRPCB हमने आड किया इसके उपर तो इस यह बिल Clause 19 भी सजेस्ट करता है कि NADA can enter search and seize for anti-doping activities under CRPC I just want to get a clarification from the Honorable Minister that this kind of clause will not be misused by any of the organizational officers will they be given any legal warrants before they are searching any player or not that kind of clarification I would like from the Honorable Ministers sir other than this a car important bar Joe may rakhna chaunga national dope testing laboratory पहले ऐसा होता था कि जो NDTL India का जो national dope testing laboratory था वहां पे चे केसे ऐसे उन्होंने test किया जो negative आए फिर बाद में Montreal Canada में एक test testing facility को जब उन्होंने बेजा तो वहां पे positive आएंगे तो इस तरह के काफी instances ऐसे हुए थे जहां पे हमारे यहां पे अगर testing हो रहा था तो negative आ रहे थे कई और दूसरे लाब में अगर उसको करेंगे तो positive आएंगे तो ऐसा क्या बदला अभी तो जरूर यह लाबरेटरीज को हम रिकनाइज करने के एक कानून तो लेके आ रहें पर ऐसा क्या बदलाव हम लेके आ रहें इसके अंदर यह infrastructure के अंदर कि इस तरह के instances आगे हम repeat नहीं करेंगे तो this clarification also I definitely like from the honorable minister sir sir the third point that I would want to make इसमें athlete को define किया है but the only confusion that I have right here is if there is any player foreign player who is coming from outside the country and competing in an event in India will he be under the ambit of this law or will he be under their own parent country law तो यह भी क्योंकि athlete को पूरी तरह से उसमें definition में मैं समझ नहीं पारों कि अगर बाहर के खिलाडी यहां पर आके इस देश में कहलते हैं क्या वो भी इस कानून के अंदर आते हैं कि नहीं आते हैं तो वो भी एक बार clarify करना पड़ेगा sir sir इसके बावजूद sir more like a suggestion जो बाकी लोगों ने भी दिया है awareness awareness is definitely a very important point that we should concentrate on हम भी देखते हैं कि जादा तर player दूसरे लोगों के pressure में आने के बाद क्योंकि हमारे यहां पे है sports में कि make it or break it एक ही तरीका है कि आप वो टॉप में रहना चाहते तो performance पे ही based है तो उस दबाव में आकर काफी लोग कुछ लोग अंजाने में जाने में कुछ suggest करते तो उसके प्रबाव में आकर वो लोग इस तरह के doping substances कुछ लोग use करते हैं, performance enhance करने के लिए बत नोट वित नेगिटिव इसको टैकल करने के लिए awareness programs जैसे पहले भी speakers बोल चुके है तो वो जरूर करना चाहिए sir sir two are a point आगे yes yes I know sir but from my party also I have to make all your points have come two more points I'll just close it sir the other point we are seeing this sports competence of our nation by looking at the medals we win. सारे विश्व के competitions देखते हैं कितने medal आई तो उस हिसाब से हमारे देश का sporting अच्छा चल रहा है कि नहीं चल रहा है पर अगर सही तरीके से हम अपने competence को sports competence को अगर देखना चाहेंगे तो हमें अपने अंदर देखना पड़ेगा सर गांगाओं में देखना पड़ेगा हमारे schools में देखना पड़ेगा किस तरह का infrastructure वहां पर बन रहा है किस तरह से बच्चे वहां पर sports में जुड़कर वह अपने बिल से वहां पर केल में वो शामिल हो रहा है ये सब देखना पड़ेगा तो इसके लिए में स्पोर्स मिनिस्टर से रिक्वेस्ट करूंगा की स्पोर्स का इंफरस्ट्रुक्टर स्कूल्स में भी इंपूर्व किया जाए जब वो शुरू करेंगे हम तो जरूर उसके प्रभाव से हम ये इंटरनाशनल लेवल पे वो मेडल सम आगे देख पाएंगे सर तो माताल हैर लिए सब्सक्राइब ओप्रव से सब्सक्राइब